Welcome to our channel Tech Mechanical and Electrical. Goa shipyard limited GSL का तरफ से जो लेटेस्ट रिक्रूटमेंट निकल के आया है आईटीआई वालों के लिए, तो इसका फॉर्म फिलअप अभी भी चल रहा है। जो भी स्टूडेंट अभी तक इसका फॉर्म फिलअप नहीं किया है वो सभी स्टूडेंट जल्दी जल्दी फॉर्म को फिलअप कर लेना, क्योंकि इसमें डिमांड ड्राफ्ट फिलअप करना पड़ता, तो डिमांड ड्राफ्ट को भेजना भी पड़ेगा, तो जल्दी जल्दी फॉर्म को फिलअप कर लेना। तो फॉर्म फिलअप करने के बाद बहुत सारा स्टूडेंट का तरफ से रिक्वेस्ट आया था, सर इसका ऑफिशियल सिलेबस क्या होता है, सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होता है और एग्जाम पैटर्न कैसा होता है। तो इसके बारे में डिटेल्स में एक वीडियो में मैं बता दिया हूँ, तो आप लोग मेरा चैनल में जा सकते हैं, उसमें आप लोग को वीडियो मिल जाएगा Goa shipyard limited syllabus 2021। तो ऑफिशियल सिलेबस आप लोग को देखने को मिलेगा। तो आज मैं डिस्कस करूंगा Goa Shipyard Limited या Cochin Shipyard Limited का previous year question paper. Actually Goa shipyard limited या Cochin Shipyard Limited या हुगली Cochin Shipyard Limited, जो भी शिपयार्ड लिमिटेड का पेपर होता है same to same exam pattern पे होता है और सिलेक्शन प्रोसेस भी सेम होता है और सिलेबस भी सेम होता है। ओके, तो ये जो पेपर है Cochin Shipyard Limited का पेपर है। इससे पहले Cochin Shipyard Limited का और एक पेपर फिटर का पेपर मैं डिस्कस करा दिया हूँ, आज भी फिटर का पेपर मैं डिस्कस करूँगा। वीडियो को आप लोग अंत तक देखना। अगर और भी ट्रेड में आप लोगों का पेपर देखने को चाहिए, अगर वेल्डर या मशीनिस्ट ट्रेड का पेपर आप लोग को चाहिए तो आप लोग कमेंट बॉक्स में मेरे को बता सकते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोग के लिए प्रोवाइड कर दूंगा। ठीक है, तो जो भी स्टूडेंट अभी तक Cochin Shipyard Limited का पहला वाला पेपर नहीं देखा वो सभी स्टूडेंट मेरे चैनल में जाके Cochin Shipyard Limited का पेपर देख सकते हैं। आज दूसरा पेपर, दूसरा एग्जाम का पेपर आप लोग को देखने को मिल रहा है। ठीक है, आप देख सकते हैं इसमें टोटल थर्टी क्वेश्चन रहेगा, टेन क्वेश्चन रहेगा नॉन टेक्निकल का, उसमें रहेगा पाँच जीके से और पाँच रहेगा मैथ क्वेश्चन, और टेन ट्वेंटी जो क्वेश्चन रहेगा बाकी ट्वेंटी क्वेश्चन अपना ट्रेड से पूछे जाएगा। ओके, तो सबसे पहले मैं ट्रेड का क्वेश्चन डिस्कस कर दूंगा। आप देख सकते हैं, आप देख सकते हैं ट्रेड से पूछे गया first question, which one of the following processes will one use on hardened steel to reduce brittleness. तो इसमें क्या बोला है, कोई भी एक हार्डेंड स्टील है, हार्डेंड स्टील से ब्रिटलनेस को कम करने के लिए हम लोग जो प्रोसेस फॉलो करते हैं तो उस प्रोसेस का नाम क्या है। तो आप लोग जानते हैं जब भी हम लोग हार्डनिंग करते हैं, हार्डनिंग करने के बाद क्या होता है, वो स्टील बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाता है, तो वो हार्ड स्टील को तो हम लोग फोर्जिंग वगैरह या कोई भी दूसरा ऑपरेशन में हम लोग लगा नहीं सकते। तो हार्डन स्टील को अब ब्रिटलनेस कमाने के लिए और उसका अंदर टफनेस को बढ़ाने के लिए हम लोग कौन सा प्रॉपर्टी या कौन सा प्रोसेस फॉलो करते हैं, हम लोग टेम्परिंग करते हैं। ठीक है, ब्रिटलनेस को कम करने के लिए मतलब भंगुरता को कम करने के लिए और टफनेस को बढ़ाने के लिए हम लोग जो प्रोसेस फॉलो करते हैं उसको बोलते हैं टेम्परिंग। तो टेम्परिंग प्रोसेस कैसे होता है ये आप लोग को जानना चाहिए।
जो हार्ड एंड स्टील होता है, मतलब हार्डनिंग करने के बाद जो हार्ड एंड स्टील, सोच लो ये हार्ड एंड स्टील है, तो ये हार्ड एंड स्टील को हम लोग क्या करते हैं, फिर से हम लोग रीहीट करते हैं, मतलब फिर से हम लोग हीट करते हैं। कितना डिग्री टेम्परेचर में हीट करते हैं, बिलो 400 डिग्री सेंटीग्रेड में हम लोग हीट करते हैं, मतलब 400 डिग्री कम टेम्परेचर में हम लोग हीट करते हैं। उसका बाद क्या, क्या करते हैं, हम लोग धीरे धीरे उसको कूल करते हैं, उसके बाद धीरे धीरे हम लोग कूलिंग कर देते हैं, ठीक है। उसका बाद जो प्रॉपर्टी बनता है या स्टील बनता है उसमें क्या रहता है, उसमें ब्रिटलनेस भंगुरता जो प्रॉपर्टी है कम जाता है और जो टफनेस प्रॉपर्टी है, शॉक रेजिस्टेंस प्रॉपर्टी है बढ़ जाता है। इस प्रोसेस को टेम्परिंग बोलते हैं। तो टेम्परिंग का कुछ, आ, एम्स होता है या पर्पस होता है, कुछ उद्देश्य होता है। फर्स्ट उद्देश्य to relieve the internal stress, इसका अंदर जो इंटरनल स्ट्रेस रहता है स्ट्रेस को निकाल देते हैं। Okay, to regulate the hardness and toughness, hardness और टफनेस को रेगुलेट करने के लिए, मतलब कम करने के लिए, बढ़ाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, टेम्परिंग करते हैं। Next point, to decrease the brittleness, brittleness को हम लोग कम करते हैं। और चौथा point, to restore some ductility, कुछ डक्टिलिटी प्रॉपर्टी उसके अंदर स्टोर करने के लिए डक्टिलिटी प्रॉपर्टी हम लोग देते हैं, इसीलिए उसका तो भंगुरता कम होता है ना, ब्रिटलनेस कम होता है। और एक पॉइंट क्या होता है, टू इंड्यूस शॉक रेजिस्टेंस, उसका अंदर शॉक रेजिस्टेंस प्रॉपर्टी डालते हैं। शॉक रेजिस्टेंस प्रॉपर्टी देने के कारण क्या होता है, अगर कोई भी एक स्टील है उसमें अगर कोई भी अचानक या सडन वाइब्रेशन आता है या सडन लोड पड़ता है तो शॉक रेजिस्टेंस का वजह से वो टूटता नहीं है। लेकिन अगर ये टोटल हार्ड एंड स्टील हो जाता, इसमें अगर टेम्परिंग प्रॉपर्टी नहीं रहता, तब क्या होता, तब ये इजीली टूट जाता शॉक रेजिस्टेंस का वजह से। लेकिन हम लोग टेम्परिंग प्रोसेस में क्या करते हैं, शॉक रेजिस्टेंस को पुट करते हैं, इंड्यूस करते हैं, मतलब उसका अंदर दे देते हैं, तो इसलिए वो जो स्टील बनता है शॉक रेजिस्टेंस स्टील बन जाता है, ठीक है। Next question, which one of the following gas mixture is not used in gas tungsten arc welding, मतलब जिसको बोलते हैं टीग वेल्डिंग। टीग वेल्डिंग का फुल फॉर्म होता है टंगस्टन इनर्ट गैस, या आप लोग बोल सकते हैं गैस टंगस्टन आर्क वेल्डिंग। तो इसमें जो जो गैस हम लोग या गैस का मिक्सर हम लोग यूज़ करते हैं, तो कौन सा कौन सा मिक्सर हम लोग यूज़ करते हैं, आर्गोन हीलियम हम लोग यूज़ करते हैं, आर्गोन हाइड्रोजन यूज़ करते हैं, आर्गोन कार्बन डाइऑक्साइड यूज़ करते हैं, लेकिन आर्गोन नाइट्रोजन हम लोग यूज़ नहीं करते। तो क्वेश्चन में यही पूछा है, जो टीग वेल्डिंग होता है या गैस टंगस्टन आर्क वेल्डिंग होता है उसमें कौन सा गैस का मिक्सर हम लोग यूज़ नहीं करते हैं, तो argon nitrogen is the right answer हो जाएगा। ये जो मि-, आ, मिक्सर है, ये गैस मिक्सर हम लोग यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है। तो टीग वेल्डिंग से एक क्वेश्चन बहुत बार पूछे जाता है और ज़्यादातर स्टूडेंट इसमें मिस्टेक कर देता है। TIG welding is mainly used for, जो टीग वेल्डिंग होता है तो मेनली कौन सा मेटल के लिए, या आप बोल सकते हैं कौन सा मेटल के लिए यूज़ होता है, तो एक्चुअली यूज़ होता है एल्यूमिनियम के लिए। तो ऑप्शन में बहुत कुछ दिया रहेगा, माइल्ड स्टील दिया रहेगा, ब्रास दिया रहेगा, लेकिन एक्चुअल जो आंसर हो जाएगा TIG weld is mainly used for aluminium, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, what are these components in fire triangle. जो फायर ट्रायंगल होता है उसमें तीन चीज़ रहता है, एक होता है फ्यूल, हीट एंड ऑक्सीजन। इन तीनों चीज़ में से अगर कोई भी चीज़ नहीं रहेगा तो आग नहीं लगेगा, ठीक है। तो ये जो फायर ट्रायंगल होता है तीनों चीज़ रहता है, उसका बाद ही आग लगता है। तो इसका राइट आंसर जो ऑप्शन नंबर है oxygen, heat and fuel. Okay, Next question, which one of the following is not a weld defect. इन चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन वेल्डिंग का एक डिफेक्ट नहीं होता। जब भी हम लोग वेल्डिंग करते हैं, अगर सही तरीके से अगर हम लोग वेल्डिंग नहीं करेंगे तो वेल्डिंग में डिफेक्ट आ जाता है। तो वेल्डिंग त्रुटि के अंदर कौन सा ऑप्शन नहीं आता है, तो option number D is the right answer हो जाएगा, ripple. Ripple option welding defect या वेल्डिंग त्रुटि का अंदर नहीं आता है। तो वेल्डिंग त्रुटि के अंदर क्या क्या आता है, अंडर कट आता है, इनकम्प्लीट पेनिट्रेशन या बोल सकते हैं lack of fusion, slag inclusion, porosity, blow hole, ये सब डिफेक्ट होता है। ओके, इसके बाद स्पैटर वगैरह होता है। तो आप लोग को जानना चाहिए पोरोसिटी क्या होता है और ब्लो होल क्या होता है। जब भी हम लोग कोई भी प्लेट में वेल्डिंग करते हैं, सोच लो एक प्लेट है, इसमें अगर हम लोग वेल्डिंग कर रहे हैं, टी वेल्डिंग कर रहे हैं, ठीक है, तो इसमें इधर तो हम लोग वेल्ड करते हैं, तो इसका अंदर अगर जो वेल्ड पोजीशन है इसका अंदर अगर छोटा छोटा पिन जैसे छोटा छोटा अगर होल बनेगा तो इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलता है पोरोसिटी। तो पोरोसिटी क्यों बनता है, पोरोसिटी बनता है जब भी हम लोग वेल्डिंग करते हैं उसका अंदर गैस इंटरप्ट हो जाता है, मतलब गैस फंस जाता है, गैस फंसने की वजह से वो सब जगह खाली रह जाता है, तो होल बन जाता है, छोटा छोटा होल बनता है। तो सेम अगर प्रॉब्लम यही वेल्डिंग किया है, इसमें अगर बड़ा बड़ा होल बन जाएगा, बड़ा बड़ा जो होल बनता है उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलता है ब्लो होल, ठीक है। तो ये किस वजह से होता है, ये भी सेम वजह से होता है कि गैस उसका अंदर फंस जाता है, इसीलिए ब्लो होल होता है। ओके, स्पैटर क्या होता है ये भी आप लोग को जानना चाहिए। An unintentional deposit of weld metal. जब भी हम लोग वेल्डिंग करते हैं तो हाई करंट का वजह से क्या होता है, वेल्डिंग जो सरफेस रहता है, सोच लो एक बाट वेल्डिंग हम लोग कर रहे हैं तो वेल्डिंग सरफेस के ऊपर बूंद बूंद करके जो वेल्ड मेटल है इधर बैठ जाता है। तो बैठने के बाद क्या होता है, छोटा छोटा बूंद बूंद का आकार में वेल्डिंग सरफेस में बैठने के बाद क्या हो, टोटली जम जाता है। तो इस प्रॉब्लम को क्या बोलता है, इस प्रॉब्लम को बोलता है स्पैटर बोलता है, जो ग्लोब्यूल का आकार में होता है उसको बोलते हैं स्पैटल, स्पैटर, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग को जानना चाहिए, क्लियर हो गया। Next question, which components can be joined using soldering process. Soldering process में हम लोग कौन सा कंपोनेंट को ज्वाइनिंग कर सकते हैं। सोल्डरिंग एंड ब्रेजिंग चैप्टर से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आप लोग का साथ शेयर कर दिया हूँ, उधर से एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा, आप लोग मेरे चैनल में जाके सोल्डरिंग का वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। तो इसमें बोला है सोल्डरिंग प्रोसेस में कौन सा कंपोनेंट को हम लोग ज्वाइनिंग करते हैं। सोल्डरिंग प्रोसेस में हम लोग इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट को हम लोग ज्वाइनिंग करते हैं, इंजन पार्ट वगैरह कुछ हम लोग ज्वाइनिंग नहीं करते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रिकल पार्ट को हम लोग ज्वाइनिंग करते हैं। तो सोल्डरिंग के बारे में जो डिटेल्स है वो आप लोग मेरे चैनल में जाकर डिटेल्स वीडियो देख सकते हैं। तो आप देख सकते हो बहुत ही ईजी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो Goa shipyard limited या एच एस सी एल या सी एस एल का जो होता है, Cochin Shipyard Limited का पेपर होता है, ट्रेड से या आप बोल सकते हैं जो नॉन टेक्निकल का पेपर है तो बहुत ही ईजी होता है। तो आप लोग अच्छा से वीडियो को देखते रहना, इस टाइप का क्वेश्चन आप लोगों का भी आने वाला है।
Next question, which one of the following joints is more stronger. इन चार ऑप्शन में से कौन सा जॉइंट ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है? तो आप देख सकते हो option number A welding joint, braze joint, soldering joint, glue joint. तो इन तीनों जो जॉइंट होता है इससे ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होता है वेल्ड जॉइंट। वेल्ड होता है परमानेंट फास्टनर या परमानेंट जॉइंट आप लोग बोल सकते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, which one of the following operation is not done by lathe machine. Lathe machine का मदद से हम लोग कौन सा ऑपरेशन नहीं कर सकते हैं? तो आप देख सकते हो ऑप्शन में क्या बोला है, टर्निंग। टर्निंग करके हम लोग सिलिंड्रिकल सरफेस को हम लोग बना सकते हैं। ग्रूविंग करके हम लोग शोल्डर वगैरह या ग्रूव बना सकते हैं, जॉब के अंदर ग्रूव बना सकते हैं। नर्लिंग करके हम लोग क्या बना सकते हैं, एक बेटर ग्रिपिंग सरफेस हम लोग बना सकते हैं, और या बोल सकते हैं बेटर जो सरफेस अपीयरेंस होता है वो भी हम लोग बना सकते हैं, या पॉजिटिव ग्रिप हम लोग बना सकते हैं, ठीक है। तो कभी-कभी पूछा जाता है नार्लिंग में, नार्लिंग करते टाइम इसका स्पीड कितना होना चाहिए, तो इसका स्पीड होना चाहिए one third into turning speed, ठीक है। टर्निंग में जितना स्पीड चाहिए उसका वन थर्ड, मतलब नार्लिंग में बहुत कम स्पीड का जरूरत पड़ता है। लेथ मशीन से एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, कौन सा ऑपरेशन करते टाइम लेथ मशीन में सबसे कम टाइम लगता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा थ्रेड करते टाइम, ठीक है। तो आप लोग ज़्यादातर स्टूडेंट के बीच में कंफ्यूजन हो जाता है, नार्लिंग हो जाएगा या थ्रेड कटिंग, तो thread cutting is the right answer हो जाएगा। इसके बाद मिलिंग जो होता है, मिलिंग ऑप्शन गलत है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D milling. Milling जो ऑपरेशन है, ये ऑपरेशन हम लोग मिलिंग मशीन से हम लोग कर सकते हैं, लेथ मशीन में हम लोग कर नहीं सकते हैं। ओके, मिलिंग मशीन का द्वारा हम लोग गियर भी कर सकते हैं। इसका बाद बाकी जो काम है उसका हम लोग आप जैसे अलग अलग मशीन होता है, up milling, down milling, universal milling machine का मदद से हम लोग अलग अलग ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं। Okay, next question, which one of the following is not a corrosion prevention method. तो कोरोशन मतलब क्या, जंग लगना, या आप लोग बोल सकते हैं रास्ट जिसको इंग्लिश में बोलते हैं। तो कोई भी सरफेस को कोरोशन प्रिवेंशन मेथड मतलब कोरोशन से बचने के लिए जो हम लोग प्रोटेक्शन मेथड हम लोग फॉलो करते हैं, जैसे हम लोग करते हैं इलेक्ट्रोप्लेटिंग करते हैं, गैल्वानाइजिंग करते हैं, तो कौन सा प्रोसेस इनमें से कोरोशन प्रिवेंशन मेथड नहीं है, मतलब इनसे इनमें से कौन सा प्रोसेस जंग से प्रतिरोध नहीं करता है, कौन सा मेथड, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी ब्लास्टिंग। तो ब्लास्टिंग जो मेथड है इसमें हम लोग कोरोशन से सरफेस को बचा नहीं सकते हैं, ठीक है। तो बाकी जो भी प्रोसेस है जैसे पेंटिंग है, कैथोडिक प्रोटेक्शन है, और इसका बाद स्कैरिफिशियल कोटिंग है, तो इसका मदद से हम लोग कोई भी एक सरफेस है उसको कोरोशन से बचा सकते हैं, ठीक है। Next question, one kilowatt hour energy is equivalent to. One kilowatt hour energy is equal to क्या होता है? एक क्वेश्चन मैं बहुत बार आप लोग के साथ डिस्कस कर दिया हूँ, जब भी मैं साइंस का क्वेश्चन आप लोग को पढ़ाता हूँ तब मैं डिस्कस कर दिया हूँ। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा three six zero zero kilo joule. तो आप लोग बोल सकते हैं इसको three point six into twenty two by six joule भी आप लोग बोल सकते हैं, ठीक है। तो मेरा जब सोल्यूशन किया था मेरा क्लास में, तब मैं ऐसे आप लोगों को बताया था three point six into twenty two six joule, तो उसको आप लोग के जी जूल में कन्वर्ट करेंगे तो यही आ जाएगा। Next question, a ring gauge is use to, ring gauge किस पर्पज़ के लिए यूज होता है? तो जनरली जो गेज होता है, गेज बनता है एलो स्टील से। तो ring gauge, plug gauge, ring gauge जब भी बोलेगा तो वो आउटसाइड डायमीटर का डायमीटर को चेक करता है, और प्लग गेज जब भी बोलता है तब इंटरनल डायमीटर को चेक करता है। तो रिंग गेज क्या करता है? Check the diameter of the shaft और स्टड्स, जो स्टड या शाफ्ट होता है उसका डायमीटर को चेक करता है। ठीक है, option number A is the right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, what is the mean clearance. Mean clearance का मतलब क्या होता है? तो आप लोग जानते हैं क्लियरेंस मतलब क्या होता है, होल रहता है और जो शाफ्ट रहता है, तो होल और शाफ्ट के बीच में जो डिफरेंस होता है उसको ही बोलता है क्लियरेंस। तो इसमें आप लोगों को देखना पड़ेगा कौन सा राइट आंसर होता है, mean size of hole minus mean size of shaft. ठीक है, तो मीन क्लियरेंस पूछा था तो इसीलिए तो मीन साइज ऑफ होल होना पड़ेगा minus mean size of shaft होना पड़ेगा। तो एक्चुअली तो हो रहा है ना, hole minus hole size minus shaft size, तो उसको तो क्लियरेंस बोलते हैं। तो ये चीज़ आप लोग को थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा, और इस टाइप का प्रीवियस ईयर पेपर पाने के लिए आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखना। आप देख सकते हैं next question, which one of the following is not a type of resistance welding. Resistance welding आप लोग को जानना चाहिए, इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस वेल्डिंग किसको बोलते हैं। तो रेजिस्टेंस वेल्डिंग या इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस वेल्डिंग हम लोग कहाँ पे करते हैं? हम लोग जनरली ऑटोमोबाइल पर्पस के लिए यूज़ करते हैं। इसमें क्या होता है, कोई भी एक सरफेस है, कोई भी एक दो मेटल है सोच लो, तो इन इलेक्ट्रिक करंट होता है, तो इलेक्ट्रिक करंट में जो रेजिस्टेंस होता है, रेजिस्टेंस क्या करता है, करंट को प्रतिरोध करता है। तो करंट को प्रतिरोध करने का वजह से क्या होता है, बहुत ज़्यादा हीट उत्पन्न होता है। तो इधर जब भी बहुत ज़्यादा हीट उत्पन्न होता है तो मेटल पिघल जाता है। तो मेटल पिघलने के बाद क्या होता है, इस मेटल को अगर दोनों साइड से अगर हम लोग प्रेशर देंगे तो ये तो मेटल धीरे धीरे पिघल जाएगा, और टोटली हम लोग अगर दो साइड से प्रेशर देंगे तो टोटली धीरे धीरे पिघल के ज्वाइंट हो जाएगा। ठीक है, तो इस ये जो प्रोसेस होता है या ज्वाइंट होता है, ये जो इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस वेल्डिंग होता है परमानेंट वेल्डिंग होता है। और ये जो प्रोसेस होता है इसका अंदर आता है seam welding, spot welding, projection welding. ठीक है, तो ये चीज़ आप लोग को जानना चाहिए। जब भी हम लोग इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस वेल्डिंग का मदद से वेल्डिंग करते हैं तो इलेक्ट्रिक का जो रेजिस्टेंस होता है, रेजिस्टेंस मतलब प्रतिरोध का वजह से जो हीट उत्पन्न होता है उसका वजह से मेटल पिघल जाता है। दोनों मेटल पिघलने की वजह से जब भी हम लोग प्रेशर देते हैं तो मेटल टोटली ज्वाइंट हो जाता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रोस्लैग जो वेल्डिंग होता है ये रेजिस्टेंस वेल्डिंग का अंदर नहीं आता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, which one of the following defects occur due to filler material having a different rate of contraction compared to parent metal. जब भी एक पेरेंट मेटल इधर है ओके, और इधर बोला डिफरेंट रेट ऑफ कॉन्ट्रैक्शन, अगर डिफरेंट जिस रेट में इधर कॉन्ट्रैक्ट मतलब बेस मेटल का साथ या पेरेंट मेटल का साथ कॉन्टैक्ट होना चाहिए, अगर सही से कॉन्टैक्ट नहीं होगा तो उसमें क्या हो जाएगा, उसमें तो क्रैक हो जाएगा ना। अगर बेस मेटल का साथ वेल्डिंग करते हैं तो इसको तो अच्छा से क्या कॉन्टैक्ट होना पड़ेगा, दोनों जो फिलर मेटल हम लोग देते हैं इसका साथ बेस मेटल को या पेरेंट मेटल को अच्छे से कॉन्टैक्ट होना पड़ेगा। अगर अच्छा से नहीं होगा, अगर डिफरेंट रेट में हो जाएगा कॉन्ट्रैक्शन, तब क्या हो जाएगा, उसमें क्रैक बन जाएगा, तो क्रैक इन वेल्ड मेटल हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर आप देख सकते हैं C is the right answer हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, equipment used for inspection of inside portion of hollow chamber और narrow tube is known as. कौन सा एक इक्विपमेंट यूज होता है inside portion of hollow seal hollow chamber, कोई भी एक चैम्बर उसका इनसाइड पोर्शन को या नैरो ट्यूब का इनसाइड पोर्शन को इंस्पेक्शन करने के लिए यूज होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बोरस्कोप। ठीक है, तो हम लोग बोरस्कोप यूज करके हम लोग चेक कर सकते हैं inside portion of hollow chamber या नैरो ट्यूब। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, scavenging is usually done due to increase. तो ये जो क्वेश्चन है डीजल मैकेनिक का क्वेश्चन है, तो ये जनरली इंजन का क्वेश्चन है। तो स्कैवेंजिंग एक मेथड होता है जिसमें हम लोग किसको इंक्रीज करते हैं, पावर आउटपुट को हम लोग बढ़ा देते हैं। ठीक है, तो option number B is the right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, which one of the following is not the liquid lubricant. इन चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन लिक्विड लुब्रिकेंट का अंदर नहीं आता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ग्रीज। ग्रीज आता है सेमी सॉलिड लुब्रिकेंट का अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, constantan is an alloy of, constantan किसका एलॉय में बनता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा निकेल एंड कॉपर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों को देखना पड़ेगा। और एक क्वेश्चन आता है मोनेल मेटल कैसे बनता है, तो मोनेल मेटल भी बनता है निकेल एंड कॉपर का मदद से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, which among the following method is best suited for welding of stainless steel. तो स्टेनलेस स्टील का वेल्डिंग करने के लिए कौन सा बेस्ट मेथड यूज होता है या कौन सा मेथड बेस्ट होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रो या इलेक्ट्रिक बाट वेल्डिंग। तो इलेक्ट्रिक बाट वेल्डिंग का मदद से हम लोग क्या कर, क्या कर सकते हैं, जो स्टेनलेस स्टील होता है उसको हम लोग वेल्डिंग कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, which one of the following non destructive testing is use to detect change in composition of any material. जब भी हम लोग वेल्डिंग करते हैं, सोच लो कोई भी एक, आ, दो मेटल है, इसको हम लोग वेल्डिंग कर दिए हैं, ठीक है, तो वेल्डिंग करने के बाद अगर जो फिलर मेटल हम लोग यूज़ करते हैं उसमें अगर कंपोजिशन का डिफरेंट या कोई भी चेंज है कि नहीं उसको मालूम हम लोग को कैसे पड़ेगा, तो ये तो वेल्डिंग हो जाएगा, उसको तो हम लोग नॉर्मली मालूम नहीं कर सकते हैं। तो उसको अगर हम लोग तोड़ेंगे उसके बाद हम लोग माइक्रोस्कोप का मदद से हम लोग देख सकते हैं, लेकिन बाहर से तो हम लोग देख के कुछ बता नहीं सकते। अंदर में कोई भी जो मटेरियल है उसका कंपोजिशन में चेंजेस हुआ है कि नहीं हम लोग तो नहीं बता सकते। नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट मतलब कि उसको बिना तोड़ के, तो बिना तोड़ के हम लोग कैसे बता सकते हैं कि उसमें कंपोजिशन का मटेरियल जो कंपोजिशन है, फिलर मेटल का जो कंपोजिशन है उसमें चेंजेस हुआ है, उसमें हम लोग कैसे बता सकते हैं? रेडियोग्राफिक टेस्ट का मदद से। रेडियोग्राफिक टेस्ट जब भी करेंगे उसमें हम लोग को पता चल जाएगा कि जो कंपोजिशन फिलर मेटल में रहता है वो उसमें चेंजेस हुआ है कि नहीं। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रेडियोग्राफिक एक प्रोसेस होता है नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग, जिसमें हम लोग कोई भी जो ज्वाइंट होता है उसमें कोई जो मेटल कॉम्पोजिशन है, कॉम्पोजिशन में अगर कोई भी चेंजेस है तो उसको हम लोग चेक कर सकते हैं। Okay, next question, dash plating is used for protection against wear in lead bearing. Bearing मतलब जो बियरिंग लीड से बनता है तो उसका वेयर रेजिस्टेंस प्रॉपर्टी बढ़ाने के लिए हम लोग कौन सा मेटल का या कौन सा मटेरियल का प्लेटिंग करते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इंडियम। ठीक है, तो जो बियरिंग होता है, जो बियरिंग सोच लो कोई भी एक शाफ्ट को एक पार्टिकुलर स्थान में सपोर्ट देता है या, या आप बोल सकते हो उसका फ्रिक्शन को कम कर सकते हैं। तो जो बियरिंग लीड से बनता है उस बियरिंग का वेयर रेजिस्टेंस प्रॉपर्टी मतलब क्या, उसमें जो स्क्रैचेस वगैरह होता है तो उसको रेजिस्टेंस करने के लिए मतलब प्रतिरोध करने के लिए एक प्लेटिंग करते हैं। कौन सा मेटल का करते हैं? इंडियम मटेरियल का हम लोग करते हैं। ठीक है, तो ट्रेड से जो भी ट्वेंटी क्वेश्चन था मैं डिस्कस कर दिया हूँ। इसका बाद में नॉन टेक्निकल का क्वेश्चन मैं डिस्कस करूंगा आप लोगों का सामने, तो आप लोग प्लीज़ वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि आप लोग को भी देखना चाहिए किस टाइप का क्वेश्चन पूछे जाता है और मैथ का कितना इजी क्वेश्चन आता है। मैथ का सॉल्यूशन भी आप लोग को मैं दूंगा। आप देख सकते हैं फर्स्ट क्वेश्चन पूछा है, who among the following is known as the saint of guitars. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B, Mother Teresa. Mother Teresa को क्या बोलते हैं? The Saint of guitars. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, the headquarter of International Atomic Energy I A E A is situated at. International Atomic Energy Agency का हेडक्वार्टर कहाँ पे अवस्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वियना। ठीक है, next question, Hirakud dam is situated in which state. Hirakud dam कौन सा राज्य में अवस्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ओडिशा। ठीक है, next question, nitrogen fixing bacteria lives in the root tumours of pea plants is called. Pea plant का जो रूट का ट्यूमर होता है उसमें नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया बसवास करते हैं, तो उसका नाम क्या होता है? उसका नाम होता है राइजोबियम। ठीक है, option number B is the right answer हो जाएगा। बोला है the oath of office to the president is administrated by the, जो प्रेसिडेंट का शपथ होता है तो उसका किसका सामने किया जाता है? तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का सामने पद राष्ट्रपति उसका शपथ लेते हैं। ठीक है, इसका बाद आप देख सकते हैं मैथ का क्वेश्चन है, तो ये पांच क्वेश्चन मैथ से पूछे गया है, तो आप देख सकते हैं पांच ही क्वेश्चन मैथ से पूछा गया है। ठीक है, तो मैथ का जो पांच क्वेश्चन है, इस पांच क्वेश्चन का सोल्यूशन मैं पीडीएफ का आकार में आज का वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप लोग पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना और पांच मैथ को अच्छा से देख लेना।
ईच एंड एवरी मैथ को बहुत ही अच्छा से मैं सॉल्व कर दिया हूँ, डिटेल्स में सॉल्व कर दिया हूँ, कोई भी स्टूडेंट का कोई भी प्रॉब्लम नहीं रहेगा। और एक दो क्वेश्चन में मैं ट्रिक्स भी यूज़ किया हूँ, तो ट्रिक्स भी आप लोग देख लेना, ठीक है। तो ये था Cochin Shipyard Limited का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर। जो भी स्टूडेंट Goa shipyard limited का फॉर्म फिलअप किए है वो सभी स्टूडेंट के लिए आज का वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हुआ है। तो वीडियो पसंद आए तो आप लोग लाइक कमेंट कर देना और चैनल को आगे बढ़ाते रहना, जरूर सब्सक्राइब कर देना और ऐसे ही चैनल का साथ जुड़े रहना और चैनल को सपोर्ट करते रहना। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, टाटा बाय बाय।